हमने जड़ व्यवस्था, परावर्तित जड़ों के बारे में पहली वीडियो में जाना है। आज हम तना और उसके अंगों के बारे में जानेंगे। तुम्हारी पाठशाला के परिसर में बहुत वनस्पतियां उगती होंगी। आपके घर में भी यदि छोटा बगीचा है तो कुछ वनस्पतियों की शाखाएं तुम पढ़ाई के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। अंकुरित बीज के प्रांकुर के कारण तने का निर्माण होता है। मुझे तुमसे एक प्रश्न पूछना है, तने की वृद्धि की दिशा क्या होती है? सामान्यतः हम देखते हैं कि तना जमीन की सतह पर बढ़ता है, अर्थात वो एरियल या फिर वायवीय है। तना सूर्य प्रकाश की दिशा में बढ़ता है, अतः तना सीधा बढ़ता है। अब हम इसके अंगों के बारे में पढ़ेंगे और वो भी नमूने की सहायता से। छात्रों, तुम देख सकते हो कि तने से पत्तियां बनती हैं, तने पर गांठें होती हैं, गांठ से पत्ते निकलते हैं, दोनों के बीच वाले भाग को पर्व कहते हैं। तने के शीर्ष भाग में मुकुल होता है, यह मुकुल तने की वृद्धि बनाए रखता है। गांठ में तना शाखाएं तैयार करता है। क्या तुमने देखा है कि अलग-अलग तनों की ऊंचाई अलग होती है? तने की ऊंचाई के आधार पर हम वनस्पतियों का जड़ी बूटी, झाड़ियों और वृक्षों में वर्गीकरण करते हैं। तुलसी का ही उदाहरण ले लो, ये जड़ी बूटी है और इसकी ऊंचाई कम है। गुड़हल, अमरूद का तना भूरा, कठिन और वुडी होता है। ये ऐसी झाड़ियां हैं जिनकी ऊंचाई पांच से सात फीट होती है। अब आम, नारियल का निरीक्षण करो, तना कैसा है? ये कठिन, भूरा और बहुत लंबा है। इन्हें वृक्ष कहते हैं। अभी और वनस्पतियों का निरीक्षण करते हैं। तुलसी, बरगद और आम के तने पर कई शाखाएं हैं, तो दूसरी ओर गन्ना, मकई के तने पर कोई शाखा नहीं है। तुलसी, आम, बरगद ये सब द्विबीजपत्री वनस्पतियां हैं जिनके तने पर शाखाएं हैं, तो मकई, घास और गन्ने जैसे एक बीजपत्री वनस्पतियों के तने को शाखाएं नहीं होती हैं। हमने तने के अंग देखे, किंतु तनों का वनस्पतियों में कार्य क्या होता है? तने शाखाएं, पत्ते, फूल और फलों को जन्म देते हैं। पानी और खनिजों का वहन जड़ों से विविध अंगों तक करते हैं। पत्तों ने बनाया हुआ अन्न तने के द्वारा परिवहित होता है। सारांश, एक बीजपत्री में बिना शाखा का तना, द्विबीजपत्री में शाखों से पूर्ण तना।
अभी तुमने सामान्य तने के बारे में जाना, किंतु क्या तुम्हें पता है कि तने अलग आकार के हो सकते हैं? मुझे पता है कि विश्वास करने के लिए यह कठिन है। मैं तुम्हें कुछ जाने पहचाने चित्र दिखाता हूं। ये सब तने हैं जो जमीन के अंदर बढ़ते हैं। अदरक में तुम गांठ और पर्व को तने पर देख सकते हो। आलू भी शाखा के सिरे से बढ़ता है। क्या तुमने अंकुरित आलू देखा है? वो अंकुर ही आलू के तना होने का प्रमाण है। प्याज का आकार बल्ब जैसा होता है। जड़ों के निर्माण का स्थान देखो। प्याज में एक चपटे चक्र की तरह तना होता है। यह सब भूमिगत तने के बारे में था। अब तनों के बारे में और जानने के लिए कुछ उदाहरण लेते हैं। मुझे बताओ कि लॉन में घास कैसे उगाई जाती है? घास उगाते समय घास की वनस्पतियां जमीन में कुछ अंतर रखकर उगाई जाती है। थोड़े ही समय में वो जल्द ही फैलती है और जमीन पर अपना आवरण बना लेती है। ये इसलिए होता है कि घास कुछ धावकों को जन्म देती है, जिससे अधिक गति से गुणाकार हो। धावक विशेष तने होते हैं। कुछ वनस्पतियां जैसे कि नींबू, बोगनवेल के तनों को वनस्पति की रक्षा करने के लिए मेरुदंड होता है। कटाल में वनस्पति का भाग जो पत्तों की तरह दिखता है, असल में वही तना होता है। सारांश, जो आज तुमने तना और उसके अंगों के बारे में सीखा, बहुत से नमूने देखने के बाद मुझे विश्वास है कि तुम्हें इसका एहसास हुआ होगा कि तने अलग प्रकार के होते हैं और विविध कार्य करते हैं। चुनौती, तुम्हारे घर के बगीचे में या पाठशाला के परिसर में मौजूद वनस्पतियों को जड़ी बूटी, झाड़ियां और वृक्ष में वर्गीकृत करो।